वेल नॉन सॉट इस्टोई राइटर भी है, छोड़ छोड़ी कहारिया मेरों ने बहुत सारे रिखी दूई है तो फायर हिम इस एक बूटिफुल पोएंट, हम लोग समरी लेखते हैं पहले इसका, पता चल जाएगा क्या है कविता में रचित जो है एक 32 सुदर सी कविता है, ही गॉट साहित एक अकादमी अवार्ड इन 1984, 1984 इस्ट्वी में इन्हें साहित एक अकादमी अवार्ड भी विला था, और एक और अवार्ड का जिक हुआ है, जो हमने यहां पर नहीं बताया है, एक कॉमनवुल्थ अवार्ड है एक और, वो भी ध्यान में रखिये गा, he is also a well-known sword story writer, होगा है, यहां पर sword छूटा हुआ है, आप इसको एक और करने से, sword story writer, in the present poem, इस कविता में, प्रस्तुत कविता में, the poet tells about a burning heart, वो description जो विबरन जो किया गया है, किसका किया गया है, a burning heart का, burning heart, he refers to samsang heart, यानि यह ऐसा जगा ज जड़ा आया जाता है, बात में किनी सेगा, पहले समझनी से, फिर देखिए, तो next paragraph, यह पहला introduction था कविता के बारे में, इसे किस ने लिखा, उठी है, साइट एक साइट एकादमी अवार्ड मिला, 1984 में, वेक सौर्ट इशो याइटर के नाम से भी जाने जाते है, आप इस क जब, once एक बार, he went for a walk, वो जब एक बार टहलने गए थे, घूमने गए थे, with his father, अपने पिता के साथ, the incident took place, यागटना कब हुई थी, 20 years से वो, 20 साल पहले, जब वो कविता लिख रहा है, इससे लगबार 20 साल पहले यागटना हुई थी, since the poet was a child, उस समय क्या था, तभी जो है, छोटा सा बच्चा था, then, he could not understand the view of burning fingers, हमने बताया था, कविता के अंदर कवी ने वर्नन किया है, बताया है, कि वहाँ पर आधी जली जली अंगुलिया भी थी, burning घाट, चुकि समसान घाट है, वहाँ पर dead body जो जल रही है, कोई आधा जला हुआ है, कोई पूरा जल The sight frightened, frightened मतलब होता है भैवीत, यानि उस द्रिष ने उस बच्चे को जो कभी एक बच्चा उस समय था, उसे दरा दिया, लेटर, बाद में, his father explained that, उसके पिता ने बताया, समझाया, a body was burning there, कि एक सरीर, जो है, एक नित सरीर वहाँ पर जल रहा था, The way the author has described the cruelness of fire, the way, जिस तरीके से, the author has described, कभी ने वर्णन किया है, the cruelness, cruelness मतलब जाना है, क्रूर्ता कह सकते, brutality भी एक वर्ण इसके लिए आता है, क्रूर्ता, of fire, जिस तरह से आख के क्रूर्ता का वर्णन कभी ने किया है, इस एप्रेसिवल, एप्रेसिवल का हिंदी नहीं यदि आपको बता है, नोट कर ले नहीं, प्रसंसाजनक होता है, या प्रसंसनीय, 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 वे कहते है, वे कहते है, the ass is looking like swearing in everything, स्वेरो मतलब कर बताया थे याद है किसी को, नहीं, नहीं, स्वेरो मतलब नी गल्लना होता है, हमने लिख थाया, the the point says, the ass is looking लाइक राख ऐसा लग रहा है मानो स्वैलोई एवरिधिंग कि वह सब कुछ निगल रहा अपने अंदर he never forgot that side वह उस द्रिश्य को कपी घुला नहीं the poem is a beautiful description कविता जो है बहुत ही सुन्दर विवरन है किसका of the emotion भाबनाओं का emotions करने और अच्छा रहेगा of a child एक बच्चे के emotions का भाबनाओं का क्या क्या मन में उसके हुआ जब उसने burning heart के उस द्रिश्य को देखा and the burning heart और उस burning heart के द्रिश्य को भी बहुत अच्छे से explain किया है actually all reference और deeply ले चले तो निकल बताया था ये एक घटना के बारे में है ये story टायकी है इसको कविता में लिखा गया कविता के रूप में लिखा गया इसको बस एक फॉर्म में दे दिया गया कविता का फॉर्म बट ये actually है चिताये जो जल रही थी उस संसान घाट में जो चिताये जल रही थी वो कुछ जली हुई थी पूरी तरह से कुछ आदी जली हुई थी और उस आख की लोग को उस लालिमा को आपकी लालिमा को देखकर कभी को ऐसा लगा उस वह जो है सब कुछ खत्म कर दे रही है और सब तो उस निकल जारा, अपने अंदर सब को समाविस कर लिया जारा है, फिर कुरुवेल्टी इसलिए खा गया कि जो है, आग को कुरुवेल कहा कई है, और उस कुरुवेल्टी को वो कभी जीवन पर नहीं होल सका, क्योंकि स्वभावी के एक बच्चे का जो हिदय होता है, काफी क्योंकि सेंसिटिव होता है, सब विरंसील होता है, और उस कुरुवेल्टा के द्रिष्ट को देखकर जो कि एक इनसान का सरीफ जल रहा हो, उसे यह नहीं पता था, वह जीविक सरीफ है, उसे यह भी नहीं पता था, कोई इसान मरता थी, जो भी बच्चा बहुत चोटा था तो उस द्रिष्ट के कुरूरता को देखकर होगा, उसे कभी भूल नहीं पाया, तो कविता इसी बारे में है, तो कविता का डिस्क्रिप्शन फूल, आप समझ गया होगी, यह इसको बेल लिखने से, फिर अब लोग जो बाद में इसको समझ लेगी, ठीक, इसको नोट करें